हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। Welcome in magic kitchen of Krishna. Magic kitchen हमेशा लाता है आपके लिए अमेजिंग डिलीशियस रेसिपी। तो डिलीशियस रेसिपी के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा magic kitchen of Krishna, bell icon press कर दीजिएगा। अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपीज कैसी लगती है। फ्रेंड्स, हम लाते हैं आपके लिए बहुत ही amazing recipes, Indian recipes, traditional recipes और बहुत सारी इनोवेटिव रेसिपीज। तो इनोवेटिव और स्पेशल रेसिपीज बनाने के लिए बने रहिए Magic kitchen of krishna के साथ। मैजिक किचन को आपने जो प्यार दिया है उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। यूं ही बने रहिएगा और यूं ही प्यार बरसाते रहिएगा। हम आपके लिए लाते रहेंगे अमेजिंग डिलीशियस रेसिपीज। तो फ्रेंड्स, चलें देखते हैं आज की हमारी रेसिपी कौन सी है और आज की रेसिपी के टिप्स और ट्रिक्स कौन से हैं। तो चलें बनाते हैं आज की स्पेशल रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल pizza. ये है Dilruba pizza, यानी दिल को पसंद आने वाली pizza, और इंस्टेंट है, bread pizza है, बहुत ही जल्दी बन जाएगा और बिल्कुल स्पेशल तरीके से हम बनाने वाले हैं आपके लिए ये स्पेशल pizza. Christmas आने वाला है फ्रेंड्स, तो Christmas पे ज़रूर बनाइए ये स्पेशल pizza. Christmas ही क्यों, आप अपने हर पार्टी के लिए, छोटी-छोटी पार्टियों के लिए, छोटी-छोटी भूख के लिए, जब भी भूख लगे फटाफट से बना सकते हैं ये स्पेशल Dilruba pizza. और बच्चों का फेवरेट है तो बच्चों की पार्टीज में तो इसको बनाना बनता ही है। बच्चों की बर्थडे पार्टी हो या आपकी किटी पार्टी, जरूर बनाइए इस तरह के snacks, सबको पसंद आने वाले हैं।
चले बनाते हैं ये स्पेशल pizza. इसके लिए चाहिए हमें ब्रेड। तो ये बड़ी साइज के ब्रेड लीजिएगा, बड़े स्लाइस वाले ब्रेड। देखिए इस तरह के बड़े स्लाइस वाले ब्रेड। तो एक pizza में छह स्लाइस लगेंगे। तो सबसे पहले स्लाइस के जो साइड्स है उसे कट कर लीजिएगा। तो इसे फेंकना नहीं है, इसे आप ब्रेड क्रम्ब बना सकते हैं। तो यहाँ हमने ट्रे पे लगा लिया है butter pepper और इस तरह से इन स्लाइसों को अरेंज कर देंगे। देखिए ठीक इस तरह से अरेंज करेंगे। अब हम स्लाइस के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर देंगे pizza sauce. देखिए इस तरह से स्प्रेड करना है, लेकिन ध्यान रखें जो साइड्स है वो हमें थोड़ा सा आधा इंच छोड़ना है और आधा इंच छोड़ते हुए हमें इस तरह से pizza sauce को पूरी तरह से स्प्रेड कर देना है। देखिए जॉइंट्स वगैरह सबको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर हम ऐड करेंगे mozzarella cheese. तो ये अमूल का mozzarella cheese है जो कि बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी है। तो स्प्रेड चीज़ को स्प्रिंकल करेंगे, कंजूसी बिल्कुल नहीं कीजिएगा, अच्छे से स्प्रेड कीजिएगा। अब इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे अमेरिकन कॉर्न, sweet corn. इसमें भी कंजूसी नहीं कीजिएगा, अच्छे से स्प्रेड कीजिएगा। अब इसके ऊपर हम यूज करेंगे jalapeños. और साथ में black olives. अब यहाँ वेजिटेबल आप अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं, बेल पेपर्स ले सकते हैं, रेड, ग्रीन और येलो। अब ऊपर से हम cube cheese को इस तरह से ग्रेट कर देंगे। तो चीज़ ऐड करने में कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो एक cube cheese को हमने ग्रेट कर दिया। अब इस पे ऐड करेंगे pizza herb मिक्स। इसमें सभी चीज़ें हैं, chili flack भी है, ऑरिगेनो भी है, सॉल्ट भी है, ब्लैक पेपर भी है। अब ऊपर से chili flack और ऐड कर देंगे, थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड करेंगे। लीजिए तैयार हो गया हमारा स्पेशल Dilruba pizza.
अब इसे ओटीजी में बेक करना है तो ओटीजी को हमने प्री हीट कर लिया है 180 डिग्री पे 10 मिनट्स के लिए। अब हम इसे 180 डिग्री पे 10 मिनट लगा देते हैं। मिडल रैक पे लगाया हमने। 10 मिनट बाद हमने इसे हाई रैक पे लगा दिया 5 मिनट के लिए 250 डिग्री पे 5 मिनट। तो हाई रैक पे हमने लगाया 250 डिग्री 5 मिनट और रेडी हो गया हमारा कुरकुरा स्पेशल Dilruba pizza. है ना? अमेजिंग। बहुत कम वक्त में बना फ्रेंड्स और बहुत कम इंग्रेडिएंट से इतना टेस्टी pizza, बहुत अमेजिंग है। तो देखिए नीचे butter pepper लगाया था तो इजीली निकल जाएगा। बहुत ही डिलीशियस है और बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स ये pizza. बस कट कीजिए और सर्व कीजिए। गर्मा गर्म, गर्म खाने में ही आनंद है, तो गर्मा गर्म सर्व कीजिए। जब भी पार्टी हो तो आप जल्दी जल्दी इस तरह के pizza बना सकते हैं। तो हमने इसे ओटीजी में बनाया है, आप इसे माइक्रोवेव ओवन में भी बना सकते हैं। देखिए इस तरह से कट कर लें। देखिए इस तरह से कट कर लिया। अब हम इसे ट्रायंगल में भी कट करेंगे और सर्व करेंगे। तो छोटे-छोटे बाइट्स में हमने इसको कट कर दिया और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है ये pizza. बिल्कुल मुंह में पानी आ जाएगा और बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। तो बच्चों के लिए ज़रूर बनाइए ये स्पेशल pizza. तो हमारा स्पेशल Dilruba pizza बन के रेडी है फ्रेंड्स। देखिए कितना टेस्टी बना है और चीज़ यूज़ करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, तभी तो ये टेस्टी लगेगा। जो ब्रेड है वो काफ़ी क्रंची हो चुके हैं तो खाने में बहुत ही अमेजिंग लगेंगे। क्रिस्पी क्रंची ये Dilruba pizza. देखिए चीज़ का मज़ा है ना। तो बनाइए जल्दी से अपने बच्चों के लिए और इस तरह से प्लेट कर सकते हैं पार्टी के लिए। सब देखिएगा 2 मिनट में प्लेट आपका साफ हो जाने वाला है। तो ज़रूर बनाइए ये स्पेशल pizza इस क्रिसमस पे, न्यू ईयर पे या किसी भी पार्टी पे। ज़रूर बनाइए ये special pizza, instant pizza, bread pizza, Dilruba pizza. तो बनाइए ना, क्या सोच रहे हैं। कलेक्ट कर लीजिए इंग्रेडिएंट और बना डालिए ये अमेजिंग टेस्टी डिलीशियस pizza.
हमारे स्टाइल में। बनाइएगा ज़रूर और हमें बताइएगा कि आपको हमारी recipes कैसी लगती है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आपने बनाया ये pizza और आपके बच्चों को कैसा लगा ये, आपके मेहमानों को ये pizza कैसा लगा, ज़रूर बताइएगा। वेजिटेबल्स आप और भी यूज़ कर सकते हैं जो आप यूज़ करना चाहें। पनीर यूज़ कर सकते हैं, यदि नॉनवेज खाते हैं तो आप चिकन भी यूज़ कर सकते हैं, एग भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद है वो आप टॉपिंग में यूज़ कर सकते हैं। तो ये pizza सबको पसंद आएगा, बिल्कुल बहुत टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस। तो आप वो pizza बनाने का जो लेंथी प्रोसेस है उसको भूल जाइएगा और ये इंस्टेंट वाला pizza बनाइएगा, खिलाइएगा अपने परिवार को और हमें दीजिएगा लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब। शेयर जरूर कीजिएगा यदि आपको हमारी recipe अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के बीच में ये डिलीशियस Dilruba pizza ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हम लाएंगे आपके लिए फिर न्यू अमेजिंग फ्यूज़न recipe. तो हमारी ये फ्यूज़न recipe ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी? यदि आपको हमारी आज की recipe अच्छी लगी तो बनाइएगा जरूर और बनाकर आप पिक्स शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और आपको recipes कैसी लगती है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। हम लाते हैं हमेशा आपके लिए अमेजिंग डिलीशियस recipe. तो अमेजिंग डिलीशियस recipe के लिए Magic kitchen of krishna के साथ सदा जुड़े रहिएगा। जो लोग चुपके चुपके चले जाते हैं ना, तो चुपके चुपके मत जाइए, हमारे साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल। हमारे साथ हमारी फैमिली को बड़ा कीजिएगा। तो हमारी यूट्यूब फैमिली के लिए तहे दिल से शुक्रिया यूं ही जुड़े रहने के लिए और बनाने के लिए अमेजिंग डिलीशियस recipe. तो फ्रेंड्स, बनाइए आज हमारी स्पेशल recipe. हम चलते हैं फिर लाने आपके लिए नई और अमेजिंग recipes. तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। टिल देन स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और बनाते रहिए amazing recipe, magical recipe Magic kitchen of krishna के साथ।